फ्लाट बाइ करने से पहले 21 पॉइंट्स की चेक्लेश जिसका आपको और हमें ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टन्थ हो जाता है टीटेल में डिसकस करेंगे आज के इस वीडियो में यह कोई नॉमल चेक्लेश नहीं होने वाली है ऐसे कुछ उनीक पॉइंट्स आपको मिलने वाले जो आपको lifelong learning होने वाले चाहे आपके property में मतलब कि आप flat buy कर रहे हो चाहे आपका purpose हो investment का या फिर आप खुद रहने के लिए buy करें इन 21 points की checklist का ध्यान रखा तो कभी भी आपके साथ कोई भी धोका नहीं होगा मेरा नाम है अनंत लड़ा CFA CACFP LLB इससे पहले कि हम आज का one of the most important discussion स्टार्ट करें अगर अभी तक आप open for all free telegram का पार्ट नहीं बने सीधा telegram पर जाके invest आज परकल सर्च करिएगा आपको ये चैनल मिल जाएगा फ्री चैनल है जिसमें हम काफी सारी चीज़े additional update करते हैं चलिए शुरू करते हैं 21 points की checklist को एक-एक point करके समझना जब भी हम flat में investment करने का प्लान करें सबसे पहला important point होता है builder से लेटर हमें make sure करना है जो भी हमारा builder है जिससे हम property मतलब की flat buy करने वाल है उसका रहरा पर registration होना कंपल सरी है उसकी credibility market में अच्छी होना जरूरी है वो कोई GST default नहीं होना चाहिए हमें हमारे builder के past projects को check करना है past projects में उसका कैसा experience रहा है इन सारी चीजों को हमें make sure करना है यह होता है first point जो होता है builder से related अब चलते है second point की तरफ कई बार क्या होगा आप और हम property मतलब की flat buy करने वाले किसी third party से हमें chain of documents documents check करने सबसे पहला owner उस flat का कौन था second owner कौन बना और जो actually हमें माल बेच रहा है flat बेच रहा है वो owner तो है ना हमें chain of documents को बहुत importance देनी है यह होता है second important point third important point जो भी आपके flat का map हो वह government authority से approved होना चाहिए और more than that flat का map होना एक अलग बात है आपका जो actually flat बना है ना वह map के according ही बना होना चाहिए इस चीज़ का में make sure करना है कई बार क्या होता है जो map होता ना उसमें तो setback का area भी दिया हो होता है बार जब actually flat बनाने जाते है उसमें तोड़ा सा approval होने चाहिए especially अगर आपकी building बहुत बड़ी है 25 फ्लोर से उपर की building में काफी सारे approvals required होते fire department की तरफ से वह सारे approvals को आपको चेक करना ज़रूरी हो जाता है यह आपके लिए safety के लिए काफी important होने वाला है फिफ्थ important document और फिफ्थ important point आपको make sure करना है जो भी आपका flat है वो pollution department से approved होना चाहिए यह 5th important point होता है 6th important point completion certificate आपका जो भी flat है उसका completion certificate ready होना चाहिए signed होना चाहिए यह हमारे लिए important हो जाता है 7th important point occupancy certificate यह कुछ ऐसे certificate से जो हमें पता ही नहीं होता हमें देखने होता है occupancy certificate यह होता है मतलब जो आपका flat है वो रहने के लिए safe है ऐसा approval required होता है आपको make sure करना है कि जिस flat को आप buy करने की कोशिश कर रहे है उसमें occupancy certificate आपके पास पहले से होना ज़री हो जाता है 8th important point होता है competency certificate आप देख रहोंगे सबसे पहले हम सारे के सारे certificates और approvals की बात कर रहे है जो हमें make sure करना होता है 8th होता है competency certificate यह क्या होता है जो भी chartered engineer होता है वो यह make sure करता है जो भी आपका flat है वो earthquake या फिर बोल दिया जाए construction प्रॉपरली बना रखा है earthquake proof है इसका certification हमाले requirement होता है जिसको हम बोलते है competency certificate यह सारे के सारे certificates का आपको ensure करना है कि आप जो भी flat buy कर रहे हो उसके सारे documentation complete होने 9th important point loan से related होता है loan से related ना dual point होता है सबसे पहला point ही होता है जो भी आपका builder है उसने कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके flat के उपर कहीं पे possession दे के उसके उपर loan ले रखा हो अगर कोई ऐसा loan ले रखा है तो आपके builder से ensure कीजिए वो पहले उस loan को clear करा है यह important point उसी के साथ चाथ क्या है bank make sure करता है by chance किसी भी flat में कोई दिक्कत हो तो bank finance ही नहीं करता तो bank आपके लिए third party auditor के जैसे काम करता है तो हमेशा हमें loan में 2 points का ध्यान रखना चाहिए सबसे पहला जो builder का loan हो वो हमारे flat के against नहीं होना चाहिए और अगर हमें अभी भी कुछ doubt है तो bank से finance करवा ली onne-insure हो जाता है tenth important point tenth important point हो तो one time lease के related होता क्या है builder की duty होती ही one time lease पे करेए एक साथ लम सम पेकरे ताकि आपको बाद में कोई lease की requirement नहीं ना है बहुत बार ऐसा होता है builder one time lease पे ہी नहीं करता बाद में पता चलता है society को और society को बाद में bear करना पड़ता है यह important point होता है आपको हमेशा documentation check करना है कि आपके flat का one time lease payment हो जाना चाहिए उसी के साथ साथ ना अभी नया rule क्या है usually one time lease क्या होता है आठ साल की lease आप एक साथ पे कर देतो अगर उसमें आप दो साल की lease और बढ़ा दो मतलब दो साल additional lease पे कर दो ना तो freehold lease हो जाती है आपकी property हमेशा के लिए आपकी हो जाती है और lease पर रहती नहीं है हमेशा चेक कीजिए अगर आपके builder ने additional payment कर रखा है और आपकी property को freehold lease बना रखा है आपके property dealer की या फिर बोल दिया जाए आपके builder की credibility बढ़ जाती है ऐसी नियत वाले लोग ही हमें चाहिए जो अपने आप अपने आप इंशार करें कि आपको आगे कोई भी दिक्कत ना हो इस चीच का make sure कीजिए अभी तक के आपने पहले 10 पॉइंट चेक आउट कर लिए यह सारे 10 पॉइंट थे mainly related to documentation उसे के साथ साथ important थे कुछ approval से related loan से related जो हमें documentation चेक करने होते हैं आप चलते हैं आगे की 11 पॉइंट की तरफ यह सारे 11 पॉइंट होने वाले facilities से related जिसे हम एक एक करके discuss करेंगे आप चलते हैं 11 पॉइंट की तरफ सबसे पहली facility जिसका हमें ध्यान रखना है हमें make sure करना है जो भी हमारी society है जहाँ पर फ्लैट ले रहे हैं वहाँ पर जिम पूल गार्डन टेंपल इन चारों की facility इन होनी चाहिए कभी न कभी आपको काफी requirement होने वाली है यह होता है 11th point सीधा चलते हैं 12th point की तरफ without एक भी मिनट वेस्ट करते हुए 12th point होता है कि आपकी जो भी property है मतलब जो भी फ्लैट है जिसको आप बाय करना चाहते है उसमें club house होना चाहिए उसकी के साथ साथ मिनी बसार तोड़ा बहुत अगर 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 चुछ कर गैस की parking की facility है या नहीं है अगर आपको facility है parking एडिशनल बाय करने की तो उसके charges क्या है अगर आपको एक भी car facility नहीं है parking करने की तो उसका provision क्या है parking से related हर एक if और हर एक बट आपको पता होना चाहिए अभी चाहिए important हो या नहों आने वाले समय में काफी important होने वाल है next point की तरफ चलते है 14 important point आता है security related जिस भी society में मुझे flat buy करना है उसमें security की facility होना security guard की facility होना ज़रूरी हो जाता है 15th point electricity जब भी हम किसी भी society में buy करते हैं flat दो option आते सबसे पहला कि आपको अपना separate electricity का connection मिलेगा जो best हो जाता है हमें यही ensure करना है कि separate electricity connection होना ज़रूरी हो जाता है वहाणना कई बार क्या होता है बहुत सारी society ऐसी होती है कि single connection होता है जिसका payment builder करता है अगर white chance builder ने कभी default किया आपकी electricity बंद हो जाएगी ensure कीजिए कि separate electricity connection होना ज़रूरी हो जाता है 16th important point load of electricity क्या आपकी society में जिसमें आप flat buy कर रहे हो क्या proper load है electricity का या फिर बहुत ज़्यादा power failure हो जाते नहीं होते इस चीच का ensure करना है उसी के साथ साथ 17th important point आता है क्या आपकी society में power backup है या नहीं कई बार क्या होता है हमें society में फ्लैट तो ले लेते हैं पर वहां पर प्रॉपर पावर बैककप की facility नहीं होती बाद में हमें दिक्कत आती है साथ ही साथ हमें यह इंशर करना है अगर हमारी society में कुछ common area है वहां पर solar facility होना जरूरी हो जाता है चलते नेक्स point की तरफ जो 18th point होने वाला है water related हमारी society में सबसे पहला important point proper water treatment plant लगावा है या नहीं अगर proper water treatment नहीं हो आना चाहिए आप यूज करो department का water या फिर आप यूज करो ground water जो आपको याद होगा ना आपकी बावत्रुन फिटिंग्स में कुछ कालपन आ जाता है कुछ खराब हो जाती है उसका सबसे में कारण यहीं होता है कि वहाँ पर प्रॉपर ट्रीट्मेंट नहीं होता हमें इंशर करना है एटलीस हमारे फ्लैट में तो हमें proper water treatment होना जरूरी हो जाता है उसी के साथ साथ अगर हम ground water भी यूज करेना तब भी proper water treatment के उपर importance देना जरूरी हो जाता है नाइटीन इंपोर्टन पॉइंट ही होता है कि हमारे जो भी फ्लैट बाय करें सुसाइटी में वहाँ पे pressure reducing wall की facility होना चाहिए कई बर क्या दिक्कत होती है पच्छेस फ्लोर की सपोस कर्चते बिल्डिंग है जहां पर हमने फर्स फ्लोर पर लिया है कोई flat क्या होता है ऊपर के दो तिन फ्लोर में तो बड़ा ही मज़दार पानी आता है ऐसा लगता है ग्यार मज़दी आगे नीचे के फ्लोर पर पानी तो छोड़ो बूंदे आती है फिर हमें ही मशकत करनी पड़ती होती है और दिक्कत होती है प्रेशियर रीड्यूसिंग वाल होना चाहिए उसी के साथ सब्सक्राइट कनेक्शिन की फैसलिटी वी होनी चाहिए ऐसा नहीं कि बाएचांस कोई 25th फ्लोर पर रहने वाला या 28th फ्लोर पर रहने वाला जना बाएचांस कोई वाल चोड़ अगर आपकी ऐसी building में आप फ्लाट ले रहे हैं जिसकी 50 फ्लोर से ज़्यादा की building है वहाँ पे stilt house है या नहीं है compulsory होता है आपकी building में stilt house होना अगर आपकी building 50 फ्लोर से उपर की है मतलब यह क्या होता है suppose करते 10 फ्लोर के बाद एक सिंगल फ्लोर आजाता है जहां पे कोई भी construction नहीं होता इसको हम party house के ऐसे भी use करते है ज़रूरत पड़ती है तो तो इस tilt house आपकी society में यह जहां पे आप फ्लाट बाई कर रहे है वहाँ पे है या नहीं इस चीज़ का हमें make sure करना चाहिए यह fire fighting system बहुत important होता है world trade center में भी जो destruction हो था में कारण यह था कि वहाँ पर प्रॉपर फाइर फाइर फाइटिंग प्रूफ होने चाहिए last important point बहुत सारे point discuss का चुक है इसकी आपको checklist बनाना जरूरी हो जाता है और टिक माग करते जाएगा जैसे आप point को use करे last important point होता है AC की facility का क्या proper provision है या नहीं है कई बार क्या होता है बहुत सारे flats में AC का provision ही नहीं होता और हमारी जो इसमें AC का पानी टपकता रहता है पूरी की पूरी बालकेनी हमारी वेस्ट वजाती है हमेशा इंशुर कीजिए प्रॉपर एसी लगाने के लिए facility और शाफ्त होना जरूरी हो जाता है जो सभी के लिए इंपॉर्टन होता है यह हो जाते है 21 जिसका आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है कभी भी फ्लाट बाय करने से पहले उसी के साथ साथ इससे पहले कि हम वीडियो क्लोस करें अगर यह अच्छा लगे तो लाइक करें बिना मज़ जाएगा आपकी लाइक से मिलता है सिर्फ जो लिंक और जो नंबर आपको डिस्क्रिश न विल जाएगे उसे ही यूज्ड करना जरूरी होता है आप किसी गलत कमेंट के चकर में मर पड़ जाएगा सारे के साथे ओफिशन लिंक आपको डिस्क्रिप्श्न मिलने वाले like करें बेना मज़ जाएगा यह वीडिय होने वाला है, happy investing and I will see you very soon.